हेलो अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं ज़ीशान असलम medicks के प्लेटफॉर्म से और आज की जो वीडियो जिस मेडिसिन पर होने जा रही है उसका नाम है icef tablet और Syrup. इसका फार्मूला है Cefixime. Cefixime एक ऐसी मेडिसिन है जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन की सूरत में दी जाती है। आज हम डिस्कस करेंगे इसके यूजेज, इसकी Dosage और इसके Side effects. तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा ताकि आप मेडिसिन के बारे में बेहतर तरीके से समझ सकें। Icef tablet या Syrup बेसिकली जिन जिन स्पेसिफिक बीमारियों में दी जाता है उसमें सांस की नाली में बैक्टीरियल इन्फेक्शन, पेशाब की नाली में बैक्टीरियल इन्फेक्शन, जबकि गाल ब्लैडर यानी ऐसी नाली जो जिगर से पित्ते के दरमियान जाती है उसमें अगर बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाए तो उस सूरत में दिया जाता है और साथ ही साथ इसको टाइफाइड बुखार में भी दिया जाता है। अब इन सारी बीमारियों के सिम्टम्स की अगर बात करें तो सांस की नाली में जो इन्फेक्शन होता है उसमें आपको खांसी आ सकती है, नज़ला ज़ुकाम हो सकता है, साथ में साथ बुखार हो सकता है। यही सेम सिम्टम्स वायरल इन्फेक्शन की भी हैं, इसलिए आप किसी डॉक्टर को लाजमी दिखा लें ताकि वो बेहतर तरीके से आपको बता सके कि आपको वायरल इन्फेक्शन है या बैक्टीरियल इन्फेक्शन है और उसी हिसाब से आपको मेडिसिन दे सके। इसके अलावा पेशाब की नाली में जो इन्फेक्शन होता है उसमें आपको पेशाब में जलन होना, पेशाब में खून आना, बार बार पेशाब का आना, बग़ैर पानी पिए ही बार बार पेशाब का आना, ये सब निशानियाँ इस चीज़ की हैं कि आपको पेशाब की नाली में इन्फेक्शन है। जबकि गॉल ब्लैडर का इन्फेक्शन जो होता है उसमें आपको पेट में दर्द हो सकता है, उल्टी आ सकती है, बुखार हो सकता है। ये सब निशानियाँ इस चीज़ की हैं कि आपको गॉल ब्लैडर में बैक्टीरियल इन्फेक्शन है। उस सूरत में भी इसी मेडिसिन का इस्तेमाल किया जाता है। अब इस मेडिसिन में जो सबसे अच्छी बात है वो ये है कि आप देख रहे होंगे कि इसके ऊपर टूटी फ्रूटी लिखा हुआ है। बेसिकली ये जो मेडिसिन है ये टेस्ट के हिसाब से बहुत अच्छी है। बच्चों में अगर इस मेडिसिन को इस्तेमाल किया जाता है यानी इसका Syrup अगर इस्तेमाल किया जाए तो उसका फ़ायदा ये होता है कि बच्चे इसको ईज़िली कंज्यूम कर लेते हैं। बच्चे अक्सर मेडिसिन में आपने देखा होगा कि इसको ईज़िली यूज़ नहीं करते, थोड़ी सी हुज्जत करते हैं या रजिस्ट करते हैं मेडिसिन को, तो उस हिसाब से ये मेडिसिन बहुत अच्छी है कि इसको बच्चे ईज़िली यूज़ कर लेते हैं। उसके अलावा अगर इसकी Dosage की हम बात करें तो इसको इसकी tablet अडल्ट्स में बड़ों में 400 हंड्रेड एम जी डेली रिकमेंड की जाती है। ये आप मैं आपको यूजुअल डोज़ बता रहा हूँ, डॉक्टर हो सकता है आपको अपने हिसाब से, अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से इसकी डोज़ ऊपर नीचे बताए, लेकिन मैं आपको जो नॉर्मल डोज़ है वो बता रहा हूँ कि फोर हंड्रेड एम जी की tablet दी जाती है पूरे दिन में जो कंज्यूम करनी होती है। आप इसको दो हिस्सों में भी ले सकते हैं, यानी टू हंड्रेड एम जी सुबह और टू हंड्रेड एम जी शाम को। जबकि बच्चों में इसकी Dosage जो है वो एट मिलीग्राम पर के जी के हिसाब से दी जाती है, यानी अगर बच्चे का वेट फाइव के जी है तो उसको फोर्टी एम जी पूरे दिन में दी जाएगी। इसके अलावा अगर इसके कोई Side effects की बात करें तो वैसे तो इसके कोई ऐसे Side effects नहीं हैं, लेकिन अगर इसके एक्सट्रीम Side effects की बात की जाए तो उसमें हो सकता है कि आपको स्टूल में जलन हो या यूरिन में ब्लड आए या जलन आए, तो ऐसी सूरत में आप अपने डॉक्टर से ज़रूर रजू करें ताकि वो आपकी मेडिसिन तब्दील कर सके या आपकी Dosage कम कर सके। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। ऐसी मज़ीद वीडियोज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफ़िज़।